अस्सलाम वालेकुम। हम अपने चैनल पे आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम एक नए सिलसिले का आगाज़ कर रहे हैं कि कोई बच्चा या बच्ची घर बैठे हमसे कोई भी वीडियो के मुतल्लिक कोई भी सवाल करना चाहता हो तो उसके लिए आप हमारे ईमेल एड्रेस S K J T F S D at Gmail dot com पर राब्ता कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए सब्जेक्ट में vocational training लिखना मत भूलिएगा। या हमारा व्हाट्सएप नंबर है plus nine two three two one eight seven one double four six four, या फिर हमारे नीचे दिए गए सोशल मीडिया पेजेस पे आप राब्ता कर सकते हैं। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। जैसा कि आपको पिछली वीडियो में बताया कि हम ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ कर रहे हैं। पिछली वीडियो में हमने आपको बुनियादी सामान के बारे में बताया कि कौन कौन सी चीज़ें बुनियादी सामान में ज़रूरी हैं। बाकी डिटेल हम आपको बाद में बताएंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम आपको मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस भेजते रहें। हाँ तो दोस्तों, हमारा आज का टॉपिक है कैंची पकड़ना सिखाना। दोस्तों, अगर कैंची ठीक तरीके से पकड़ी जाएगी तो डेफिनेटली कटिंग भी ठीक होगी। आपने देखा होगा कि कैंची में, कैंची के हैंडल में दो सुराख होते हैं, एक बड़ा और एक छोटा। छोटे सुराख में हम अंगूठा डालते हैं और बड़े सुराख में हम बाकी की चार उंगलियां। दोस्तों, आपने देखा होगा कि अक्सर लोग अंगूठे वाली जगह पे उंगलियां डाल लेते हैं और उंगलियों वाली जगह पे अंगूठा डाल लेते हैं, जिससे कैंची और हाथ का बैलेंस ठीक नहीं रहता। कैंची पकड़ने का सही तरीका वही है जो पहले पॉइंट में मैंने आपको बताया। दोस्तों, यही फ़र्क होता है प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल इंसान में। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप कोई कपड़ा कट करना चाहते हैं तो आपको एक ट्रेंड फ़र्द और अनट्रेंड फ़र्द की कटिंग में ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। दोस्तों, किसी भी चीज़ को परफेक्ट शेप देने के लिए सारा दारोमदार कैंची पर होता है, क्योंकि सही तरीके से पकड़ी गई कैंची से हम किसी भी चीज़ को सही शक्ल में ढाल सकते हैं। साथ साथ मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि कैंची कई इकसाम की होती हैं और कैंची मुख्तलिफ़ साइज़ में पाई जाती हैं और इनसे मुख्तलिफ़ किस्म के काम लिए जा सकते हैं। जैसा कि आपको ये दो साइज़ में कैंची यहाँ पे देखने को मिल रही हैं।
दोस्तों, आज की वीडियो का इख्तिताम हम कैंची की मुख्तलिफ़ इकसाम पर मुकम्मल करते हैं और अब आते हैं हम अपने प्रैक्टिकल की तरफ कि कैंची कैसे पकड़ी जा सकती है और कपड़ा या कागज़ कैसे कट किया जाता है। दोस्तों, ये है कपड़ा काटने के लिए कैंची बड़े साइज़ में। जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि कैंची में दो सुराख हैं, दो सुराख होते हैं, एक छोटा और एक बड़ा। छोटे सुराख में हम अंगूठा डालते हैं और बड़े सुराख में हम बाकी की चार उंगलियां। ये अभी मैं आपको इसको पकड़ना सिखाऊंगी। ये देखें, छोटे सुराख में हमने अंगूठा डाला और बड़े में ये चा, बाकी की चार उंगलियां। ये हमने एक पीस लिया, सीधे हाथ में हम कैंची पकड़ेंगे और हाथ को बिल्कुल सीधा रखेंगे। जो कट करने वाली चीज़ होगी उसको हम उल्टे साइड में, उल्टे हाथ में पकड़ेंगे और इसको सीधी डायरेक्शन में कट करेंगे। जो भी चीज़ काटनी है उसको आप कैंची के अंदर रखेंगे, फिर उसको आप कटिंग करेंगे। दोस्तों, कैंची को किसी भी डायरेक्शन में घुमाने के लिए आपका हाथ जो है वो उसी साइड पे जाना चाहिए। मिसाल तौर पे आप अगर कमीज़ कट कर रहे हैं तो उसमें साइज़ के मुताबिक जो है आपकी कैंची चलेगी। जहाँ पे आपने ड्रा किया हुआ होगा वहीं वहीं से आप उसको कट करेंगे और कैंची को अच्छे से पकड़ेंगे। जब तक आप कैंची को अच्छे से नहीं पकड़ेंगे आपकी किसी भी चीज़ की कटिंग जो है वो परफेक्ट नहीं होगी। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कैंची की इकसाम के साथ। अल्लाह हाफिज़।